Good morning friends, welcome you to your own study channel Ab Padhega India. आज हम लेकर आए हैं भारतीय संविधान के महत्वपूर्ण प्रश्न सीरीज का भाग दो। अगर आप भाग एक नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट में जाके भाग एक देख सकते हैं। और अभी तक या तो आप इस चैनल से नए जुड़े हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, भारतीय संविधान में कितने भाषाएं क्षेत्रीय भाषाओं के रूप में मान्यता प्राप्त है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी 22। अब देखिए संविधान के कौन से भाग में? संविधान के भाग सत्रह में, भाग सत्रह में अनुच्छेद 343 के तहत, भाग सत्रह में अनुच्छेद 343 के तहत ये कहा गया है कि भारत की एक राजभाषा हिंदी होगी और लिपि देवनागरी होगी। और इसे रखा कौन से गया है? आठवीं अनुसूची में रखा गया है। आठवीं अनुसूची में रखा गया है। मूल संविधान था जो मूल संविधान में चौदह भाषाएं मात्र थी, लेकिन इक्कीसवां संविधान संशोधन उन्नीस नाइनटीन सिक्सटी सेवन के तहत एक भाषा जोड़ा गया, वो था सिंधी। फिर उसके बाद 71 संशोधन जो कि 1992 में हुआ, उसके थ्रू तीन और भाषाएं जोड़ी गई, मणिपुर, कोंकणी और नेपाली। उसके अलावा फिर 92 अमेंडमेंट जो हुआ 2003 में, उसमें चार भाषाएं जोड़ी गई, मैथिली, संथाली, डोगरो और बोडो। और ये चारों भाषाएं जोड़ने के बाद अभी कुल हमारे मूल संविधान में 22 भाषाएं हैं। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर सेकंड। किस संविधान संशोधन बिल के द्वारा वोट देने की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई है? तो इसका सही ऑप्शन हो, सही आंसर होगा 61। देखिए इकसठ संविधान संशोधन जो कब हुआ है? 1989 में हुआ है। इस 1989 संशोधन के द्वारा क्या कर दिया गया था कि जो हमारी वोटिंग करने की एज है उसे 21 वर्ष से घटाकर कितना कर दिया गया था? 18 वर्ष कर दिया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा question number third. Question number third कह रहा है कि जनगण मन को भारत के राष्ट्रगान के रूप में किस वर्ष स्वीकृत किया गया था? तो इसका सही आंसर होगा 1947। और इसे कब किया गया था? 22 जुलाई को किया गया था, 22 जुलाई 1947 को। देखिए एक क्वेश्चन और इससे पूछा जाता है कि जनगण मन किसके द्वारा रचित है? तो ये तो पता ही है कि रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा रचित है। अब एक और क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि इसे सर्वप्रथम कब गाया गया था? तो सर्वप्रथम इसे गाया गया था कांग्रेस के नाइनटी उन्नीस सौ ग्यारह के अधिवेशन में, जो कि कहाँ हुआ था? कलकत्ता में। इस अधिवेशन में सबसे पहले गाया गया था और इस अधिवेशन की जो अध्यक्षता किए थे वो कौन किए थे? वो किए थे बिशन नारायण दत्त।
चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर। संविधान की प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना को किसने प्रस्तावित किया था? तो प्रस्तावना को प्रस्तावित किसने किया था? तो जवाहरलाल नेहरू ने किए थे। लेकिन अगर यही पूछा जाए कि प्रारूप समिति के अध्यक्ष, तो हो जाएंगे भीमराव अंबेडकर। ये कौन थे? प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। और प्रारूप समिति में टोटल कितने मेंबर थे? तो टोटल प्रारूप समिति में सात मेंबर थे। और भीमराव चुम्बे भीमराव अंबेडकर का जो चुनाव हुआ था वो कहाँ था इनका निर्वाचन स्थल? तो इनका निर्वाचन जगह था पश्चिम बंगाल। चलिए अब क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की ओर आते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ हमारा कह रहा है कि देसी रियासतों के एकीकरण का श्रेय है। देसी रियासतों का एकीकरण का जो श्रेय जाता है वो जाता है किन्हें? वो जाता है सरदार वल्लभ भाई पटेल को। देखिए स्वतंत्रता के समय लगभग 550 देसी रियासतें थीं। ये जो 550 देसी रियासतें थीं इसमें एक हैदराबाद जो रियासत था, हैदराबाद का जो भारत में विलय हुआ था ये एक तरह से समझ लीजिए तो ज़बरदस्ती हुआ था, यानी बलपूर्वक हुआ था। हुआ क्या था कि जो हैदराबाद का नवाब था वो भारत में विलय का विरोधी था, लेकिन जो वहाँ की जो जनता थी वो भारत में विलय चाहती थी। फिर उस समय जो गृह मंत्री थे वो क्या कर लिए, ज़बरदस्ती इसको या फिर जबरन बलपूर्वक इसे हैदराबाद को मिला लिया गया। और इसी एकीकरण के लिए, रियासतों के एकीकरण के लिए ही सरदार वल्लभ भाई पटेल को क्या दिया बोला जाता है? भारत का लौह पुरुष बोला जाता है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा question number six. Question number six है, किसने कहा था कि राष्ट्र का नीति निदेशक तत्व ऐसा चेक है जिसे सुविधापूर्वक भंजाया जा सकता है? तो ये कहे थे कौन? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो कि है के टी शाह। अब आते हैं राज्य के नीति निदेशक तत्व के बारे में। ये जो राज्य का नीति निदेशक तत्व है ये किसमें है? भाग चार में है। और अनुच्छेद कितना? छत्तीस से लेकर इक्यावन तक है। और इसके बाद इसे लिया कहाँ गया से गया है? इसे लिया गया है आयरलैंड के संविधान से। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है question number seven. Question number seven हमारा है कि भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन करने से पहले किसी व्यक्ति के न्यूनतम कितने वर्ष तक भारत में रहना अनिवार्य है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा दस साल। दस साल वो रहना चाहिए। और ये भी कितना था? पहले पाँच साल था, लेकिन नागरिकता संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत, कौन से नागरिकता संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत ये पहले पाँच साल था, इसको बढ़ा के कितना कर दिया गया? दस साल। मतलब एट प्रेजेंट में कितना है? दस साल। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, जो कि है टेन ईयर्स। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर है एट, समान नागरिकता संहिता किस राज्य में लागू है? तो ये आप लोगों को पता ही होगा समान नागरिकता संहिता को क्या बोला जाता है? इसको बोला जाता है common civil code, common civil code. और ये अनुच्छेद कितने है? चौवालीस में। और ये अनुच्छेद चौवालीस में सिर्फ और सिर्फ किसमें? गोवा में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन।
किसकी अनुशंसा पर भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को जोड़ा गया था? तो ये तो आप लोगों को पता ही होगा कि स्वर्ण सिंह रिपोर्ट के अकॉर्डिंग मौलिक कर्तव्य जो भी हैं उसको जोड़ा गया था कहाँ? मूल संविधान यानी हमारे भारत के संविधान में। देखिए, और इसको जोड़ा कब गया था? इसको जोड़ा गया था बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत। और लिया कहाँ से गया है? लिया गया है रसिया के संविधान से। ऐसे रखा कहाँ गया है? भाग चार का क में, चार के क में रखा गया है अनुच्छेद इक्यावन क के तहत। ठीक है, और पहले ये कितने थे? पहले थे कितने? दस। लेकिन छियालीसवां संविधान संशोधन 2002 में एक और जोड़ दिया गया और उसके बाद अभी कितने हो गए? ग्यारह। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन। मौलिक अधिकार के रक्षक के रूप में कौन कार्य करता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय। देखिए कभी-कभी कंफ्यूजन हो जाता है और हम लोग टिक कर देते हैं कि सर्वोच्च न्यायालय ही होता है जो मौलिक अधिकार का रक्षक होता है, लेकिन नहीं, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों मौलिक अधिकार का रक्षक होता है। क्यों? क्योंकि दोनों पांच तरह के रीट जारी कर सकता है, दोनों पांच तरह के रीट जारी कर सकता है, जिसमें कभी-कभी ये भी क्वेश्चन आता है कि सर्वोच्च न्यायालय कितने अनुच्छेद के तहत करता है, उच्च न्यायालय कितने अनुच्छेद के तहत करता है। तो अनुच्छेद बत्तीस के तहत करेगा पांच तरह के रीट जारी सर्वोच्च न्यायालय, और अनुच्छेद दो सौ छब्बीस के तहत करेगा उच्च न्यायालय। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, question number eleven. Question number eleven कह रहा है कि राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेने वाले निर्वाचक मंडल में होता है। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा लोकसभा, राज्यसभा एवं सभी राज्यों के विधानसभा के निर्वाचित सदस्य। देखिए राष्ट्रपति के चुनाव में एक चीज ध्यान रखने वाली बात है कि जो मनोनीत होते हैं, जो मनोनीत सदस्य होते हैं वो भाग नहीं लेते हैं। अब भाग कौन लेता है? तो लोकसभा के निर्वाचित सदस्य, राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य, विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, और ये भी पता होगा कि राज्य के साथ साथ दिल्ली और पुडुचेरी में दो ऐसे जगह हैं जहां भी क्या है, विधानसभा है, तो ये भी दिल्ली और पुडुचेरी के भी विधानसभा के जो निर्वाचित सदस्य होते हैं वो भी राष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कि भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए न्यूनतम निर्धारित आयु कितनी वर्ष है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा पैंतीस वर्ष, यानी ऑप्शन नंबर हमारा कौन होगा, डी। अब देखिए राष्ट्रपति की योग्यता का वर्णन कौन से अनुच्छेद में है? राष्ट्रपति की योग्यता का वर्णन है अंठावन अनुच्छेद में, और इस अनुच्छेद के तहत ये कहा गया है कि राष्ट्रपति बनने का योग्यता क्या-क्या होना चाहिए? वो भारत का नागरिक होना चाहिए, पैंतीस वर्ष तक आयु पूरा कर चुका हो, लोकसभा के सदस्य बनने योग्य हो और किसी भी लाभ के पद पे कार्यरत नहीं हो। ठीक है, अब बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ। किसी राजनीतिक दल को राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता कब दी जाती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, जो कि ये है कि यदि उसे चार से अधिक राज्यों में राजनीतिक दल के रूप में मान्यता दी गई है। देखिए, राष्ट्रीय दल को तभी मान्यता दी जाती है कि जब कम से कम चार राज्यों में वो दिए गए मत का छः परसेंट मत प्राप्त किया हो या लोकसभा का दो परसेंट स्थान चार राज्यों से प्राप्त किया हो। कितने से? चार राज्यों से। मतलब कम से कम चार राज्यों में दिए गए मत का छः परसेंट मत प्राप्त किया हो या फिर लोकसभा के दो परसेंट स्थान चार राज्यों से प्राप्त किया हो, तब किसी भी जो राष्ट्रीय पार्टी होंगे उनको क्या दर्जा दे दिया जाएगा? राष्ट्रीय दल को राजनीतिक दल का दे, दर्जा दे दिया जाएगा। चलिए फिर आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। राज्यसभा के लिए नामित निर्वाचित प्रथम फिल्म अभिनेत्री कौन थी? तो इसका सही आंसर होगा नरगिस दत्त। और इन्हें राज्यसभा में कौन से अनुच्छेद के अनुसार? अनुच्छेद 80 के तहत राष्ट्रपति जो है वो 12 सदस्य को मनोनीत कर सकता है कला, साहित्य और विज्ञान के क्षेत्र में। और कला के क्षेत्र में नामित होने वाली पहली थी यह नरगिस दत्त और अनुच्छेद 80 के तहत होता है। और राष्ट्रपति कितने को निर्वाचित कर सकता है? राज्यसभा में 12 को मनोनीत कर सकता है और लोकसभा में दो को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? तो इलाहाबाद उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन नंबर बी 1866 में। लेकिन इससे भी पहले कहाँ कहाँ? मुंबई, कोलकाता और चेन्नई, ये तीनों उच्च न्यायालय की स्थापना हो गई थी कब? 1862 में, अठारह सौ बासठ में। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की तरफ आते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन कहता है कि भारतीय संविधान के प्रावधान करता है कि किसी भी विधानसभा में साठ से कम सदस्य नहीं हो सकते हैं। निम्नलिखित किस राज्य की विधानसभा इसका अपवाद है? तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा कौन सा? सिक्किम। क्यों? क्योंकि त्रिपुरा में भी साठ, मेघालय में भी साठ, मणिपुर में भी साठ, लेकिन सिक्किम में कितना? तीस। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। सेवनटीन क्या कह रहा है कि भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची का संबंध है राज्यसभा में सीटों के आवंटन के साथ, संघ राज्य समवर्ती सूची के साथ, भाषाओं के साथ, दल बदल के साथ। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा भाषाओं के साथ। भाषाओं के साथ ही किसमें अनुसूची में? आठवीं अनुसूची में। अब देखिए राज्य में राज्यसभा में सीटों का आवंटन कौन से अनुसूची में है? चौथी में। उसके बाद संघ राज्य और समवर्ती सूची, जो ये तीनों सूचियां ये किसमें है? सातवीं में। और ये दल बदल दसवीं में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एटीन हमारा कह रहा है कि लोक लेखा समिति अपना वार्षिक रिपोर्ट किसे पेश करता है? लोक लेखा समिति अपना वार्षिक रिपोर्ट किसे पेश करेगा? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा लोकसभा। लोकसभा अध्यक्ष को ये अपना लोक लेखा समिति अपना वार्षिक रिपोर्ट पेश करता है। अब आप बात करते हैं इस लोक लेखा समिति की। तो ये जो लोक लेखा समिति है इसमें कितने? बाईस सदस्य होंगे। बाईस सदस्य में से क्या होगा? पंद्रह लोकसभा से होगा और सात राज्यसभा से होगा। ठीक है, और इसको कितने वर्ष के लिए? एक वर्ष के लिए निर्वाचित किया जाता है। सभी सदस्य को कितने के लिए? एक वर्ष के लिए निर्वाचित किया जाएगा। उसके बाद इस लोक लेखा समिति को और क्या बोला जाता है? लघु लोकसभा भी बोला जाता है। कभी-कभी ऐसा भी क्वेश्चन आता है कि लघु लोकसभा किसे कहा जाता है, तो लोक लेखा समिति को। और इसके साथ साथ ही इसे क्या कहा जाता है? प्राकलन समिति की जुड़वा बहन कहा जाता है। प्राकलन समिति का जुड़वा बहन। ठीक है, अब उसके बाद एक क्वेश्चन और आता है कि लोक लेखा समिति के अध्यक्ष कौन होते हैं? तो लोक लेखा समिति के अध्यक्ष जनरली कोई होता है जो विपक्ष का नेता हो या विरोधी दल का नेता होता है। देखिए हुआ क्या था कि एक बार जब सब, सबसे पहले 1967 में 1967 में श्री मीनू मसानी, कौन थे? नाम याद रखिएगा, मीनू मसानी। ये मीनू मसानी 1967 में सबसे पहले बार लोक लेखा समिति के अध्यक्ष चुने गए थे और तब से लेके अभी तक क्या हो रहा है कि कोई विरोधी दल का नेता ही है जो इस समिति का अध्यक्ष चुना जाता है। तो इसका सही आंसर कौन सा है? लोकसभा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 19। वो ये कह रहा है कि नियंत्रण तथा मक-, तथा महालेखा परीक्षक के कार्यों की निगरानी कौन समिति द्वारा की जाती है? तो यह भी हम लोग पढ़े हैं कि ये किस समिति के द्वारा की जाती है, तो लोकलेखा समिति के द्वारा की जाती है। ठीक है, चलिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।